Hello and welcome friends, मैं हूं आप सभी के सामने श्रेया पांडे, लेकर आई हूं एक ऐसा खास प्रोग्राम जिसमें हम बात करते हैं आप सभी टीवी सीरियल स्टार्स के कहानी को लेकर। जी हाँ, असल ज़िंदगी में जब किसी स्टार के कुछ ऐसा घटता है जिससे उनके सभी फैंस को लगता है बड़ा झटका, तो वैसे ही एक खबर अब सुर्खियों में नजर आ रही है। ये खबर है शफुक्ता अली के बारे में। जी हाँ, आपने देखा ही होगा कि हर न्यूज़ पोर्टल में नजर आ रही है आर्थिक तंगी से परेशान शफुक्ता अली की न्यूज़। इस न्यूज़ की बात करें तो जहां आपने देखा ही होगा कि हर स्टार कई सारे फिल्मों और शोज को करने के बाद जब कोई ऐसा खबर सुनाता है अपने सभी फैंस के आगे, तो यकीनन काफ़ी बड़ा झटका लगता है। हैरानी की बात यह है कि इतने जाना माना नाम जब अपने काम को लेकर बेहद परेशान है, जहां बीते छः महीनों से उनके पास कोई भी काम नहीं, तो ये एक चिंता का विषय बन जाता है। जहां अब शफुक्ता अली ये कहती हैं कि उन्हें आर्थिक मदद की ज़रूरत है। लगभग 20 सीरियल्स में और ऐसे कई सारे बॉलीवुड फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं। एक अनुभवी कलाकार हैं, लेकिन बावजूद इनके लॉकडाउन ने हर किसी को अपने चपेट में ले लिया है। कई ऐसे एक्टर्स हैं जिनके पास काम नहीं, लेकिन एक्सपीरियंस कहने को तो बहुत है। ऐसे में ऐसे कई फैंस के आपको ऐसे सुनाई देंगे जहां पर अपने सभी स्टार्स को लेकर वो मदद करना चाहते हैं। तो वहीं शफुक्ता अली ने बीते छह सालों की कहानी जब रखी है मीडिया के आगे, तो ऐसे बड़े खुलासे भी होते नजर आए हैं। एक स्टार की आप बीती सुनिए हमारे इस रिपोर्ट में, जिन्हें हमेशा ही आपने टीवी स्क्रीन ही नहीं बल्कि बड़े पर्दों पर भी अपने अदाकारा से सभी का मन मोहते हुए देखा है।
ससुराल सिमर का पुनर्विवाह, एक वीर की अरदास वीरा और मधुबाला जैसे दर्जनों टीवी शोज के अलावा कई बॉलीवुड फिल्मों का हिस्सा रही ऐक्ट्रेस शगुफ्ता अली इस वक्त आर्थिक तंगी से गुजर रही हैं। 36 सालों से शो बिजनेस इंडस्ट्री का हिस्सा रही शगुफ्ता ने करीब 15 फिल्मों और 20 टीवी शोज में काम किया। इस वक्त वह आर्थिक तंगी से ही नहीं बल्कि बीमार भी हैं।
शगुफ्ता अली ने मीडिया से बात करते वक्त ये बताया कि उनकी हालत बहुत ख़राब है। उन्होंने कहा, मैं पिछले 20 सालों से बीमार हूँ। उस वक्त मैं जवान थी तो सब कुछ हैंडल कर पा रही थी। मुझे थर्ड एडवांस स्टेज का कैंसर था। मैंने किसी तरह कैंसर को मात दी। यह पहली बार है जब मैं मीडिया से इस बारे में बात कर रही हूँ। मेरे कुछ करीबी दोस्त के अलावा मेरी इस स्थिति के बारे में इंडस्ट्री में किसी को भी कुछ भी पता नहीं है। शगुफ्ता अली ने आगे बताया, उस वक्त मैं बीमार थी और उसी दौरान मेरे पास बहुत काम था। तब पता चला कि मुझे ब्रेस्ट कैंसर है और यह तीसरे स्टेज पर है। उसे लंप को निकालने के लिए मेरी बड़ी सर्जरी हुई। मेरी कीमोथेरेपी चल रही थी। हर कीमोथेरेपी पर ऐसा लगता जैसे मेरा दूसरा जन्म हुआ है। उस वक्त मैं अपने काम और जिम्मेदारियों के साथ-साथ अपने लोगों के प्रति इतनी ज़्यादा समर्पित थी कि सर्जरी के सत्रहवें दिन मैं अपनी छाती पर कुशन लगाकर अपने शो की शूटिंग के लिए दुबई पहुँची। शगुफ्ता अली की यह दुख और दर्द भरी दास्तां यहीं ख़त्म नहीं होती। एक्ट्रेस ने आगे बताया कि शूट के दौरान भी उनके साथ कई बड़े हादसे हुए हैं। टांगों में चोट लगी है। एक बार जब वह अपने पापा को देखने जा रही थी तो बड़ा एक्सीडेंट भी हुआ, जिसकी वजह से उनके बाजू में काफ़ी ज़्यादा चोट आई और वहीं हड्डी टूटने के कारण रॉड लगाना पड़ा था। उन मुश्किल हालातों के बावजूद शगुफ्ता काम करती गई, लेकिन पिछले छः सालों से शगुफ्ता अली की ज़िंदगी में मानो बड़ा तूफान आ गया। मानो ज़िंदगी ने शगुफ्ता के साथ बेवफाई करनी शुरू कर दी। शगुफ्ता अली पिछले बार टीवी शो बेपनाह में नजर आई थी, जो 2018 में टेलीकास्ट किया गया था। तब से शगुफ्ता काम के इंतज़ार में ही हैं। शगुफ्ता अली ने बताया कि उन्हें पिछले चार सालों से काम नहीं मिला, जिसके कारण उनकी आर्थिक स्थिति खराब होती चली गई। शगुफ्ता ने कहा, उन्होंने 17 साल की उम्र से काम करना शुरू कर दिया था और अब वह चौवन साल की हैं, लेकिन बीते चार सालों ने उन्हें ज़िंदगी का बहुत ही बुरा दौर दिखाया है। शगुफ्ता ने बताया कि उन्होंने अपनी कार और ज्वेलरी तक बेच दी है। डॉक्टर के पास जाने के लिए भी वे रिक्शे का इस्तेमाल करती हैं। वह बोली, मुझे तुरंत आर्थिक मदद और काम की ज़रूरत है ताकि सरवाइव कर सकूं।
वहीं शगुफ्ता अली की आर्थिक स्थिति पर और उनकी बुरी हालत देखते हुए C I N T A A के जॉइंट सेक्रेटरी और एक्टर अमित बहल ने बातचीत करते वक्त यह बताया कि उनके एसोसिएशन ने नुपुर अलंकार इस मामले को देखेंगी और शगुफ्ता की हर संभव मदद भी की जाएगी। अमित बहल ने यह भी कहा कि वह लोग शगुफ्ता से मिलेंगे और बात भी करेंगे। उन्होंने कहा कि सबसे पहले प्रॉब्लम ये होगी कि उनके एंजाइटी को दूर करना होगा। उनसे पूछेंगे कि उन्हें किस चीज़ की ज़रूरत है। जो भी और जितना भी शगुफ्ता अली की ज़रूरत होगी, हम सभी एक्टर्स वह अमाउंट इकट्ठा करेंगे और उनकी तरफ से उन्हें आर्थिक मदद भी देंगे। हम ट्रेड यूनियन के कानून को फॉलो करते हैं। अमित बहल ने बताया कि शगुफ्ता अली के उनसे परिवार के साथ काफ़ी अच्छे संबंध हैं। वह दो साल पहले शगुफ्ता से मिले थे तो वह हेल्थ इश्यूज़ के साथ जूझ रही थी, पर किसी भी तरह की आर्थिक तंगी नहीं थी। अमित बहल ने कहा कि हमें उम्मीद है शगुफ्ता जल्द ही बेहतर स्थिति में होंगी।
तो देखा आप सभी ने कि कैसे अपनी ज़िंदगी की वो कड़वी सच्चाई जब मीडिया के सामने आकर रखी शफुक्ता अली ने, तो वहीं फैंस के बीच भी काफ़ी ज़्यादा अफरा तफरी देखने को मिला, जहां हर फैन ही दुआ मांगता नजर आ रहा है कि जल्द ही उन्हें आर्थिक मदद तो मिले ही, बल्कि उनकी ज़िंदगी में खुशियां भी लौट आए। जहां कभी बीमारी तो कभी एक्सीडेंट ने हमेशा ही उनके ज़िंदगी में बड़ी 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 मुश्किलें लाई है। तो ऐसे में आप सभी को बताते चले कि उनके नज़दीकी यानी कि उनके क्लोज फ्रेंड ने ये बयान दिया है कि वो जल्द ही आर्थिक मदद उन तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। अमित बहल ने जहां ये कहा कि अपने एसोसिएशन की मदद से अब वो एक्टर्स इनके लिए मदद के लिए सही ज़रूरतमंद कैश या फिर जिस भी तरीके की मदद शफुक्ता अली को चाहिए होगा, वो अपने एसोसिएशन से यकीनन पहुंचाने की मदद करेंगे। इन दोनों की दोस्ती दो साल पहले की है, जब उनकी बातचीत उस वक्त शुरू हुई थी, और अब जब अपने दोस्त को मुश्किल में पड़े देख रहे हैं अमित बहल, तो वहीं करना चाहते हैं इनकी मदद। ऐसे में कई ऐसे फैंस भी हैं जो शफुक्ता अली के इस हालत को जानने के बाद काफ़ी ज़्यादा उत्सुक हैं ताकि किसी भी तरह से वो शफुक्ता अली की ज़िंदगी में खुशियाँ ला सके। तो ऐसे में अब जहाँ बिल्कुल भी काम नहीं है शफुक्ता अली के हाथों में। तो क्या देखना ये होगा कि क्या इस रिपोर्ट के सामने आने के बाद क्या कुछ अच्छे प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स करना चाहेंगे शफुक्ता अली के साथ काम। यकीनन एक एक्टर की ज़िंदगी में जब इतना कुछ आता है तो वहीं वो अपने हर दुखों को छिपाए अपने एंटरटेनमेंट की दुनिया में यूँ इस तरह अलग-अलग किरदार के साथ सभी फैंस का मन जीत लेता है कि उनके दुख को हम पहचान ही नहीं पाते। लेकिन वहीं काफ़ी काफ़ी बुरे वक्त से जूझ रही हैं शफुक्ता अली, जिसमें उनकी मदद करना बेहद ज़रूरी हो गया है। ऐसे ही कुछ कलाकार के ऐसे किस्से लेकर हम आएंगे आप सभी के सामने, जिन्हें जानकर आपको होगी बहुत ही हैरानी। क्या होंगे ऐसे नए स्टार्स, ये तो अगले प्रोग्राम के साथ ही पता चलेगा। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, रखिए अपना ख्याल, tata bye bye and take care.